और मेरे यूपी में कहा जाता है कि जो सोवत है, सोवत है जो सोता है रात में, समझ रहे हैं मेरी बात को, ना समझ में आए तो समझा दूंगा। जो सोवत है वो खोवत है, जो जागत है वो पावत है। उठ जाग मुसाफिर भोर भई, अब रैन कहाँ तू सोवत है, कहाँ रात है जो सो रहे हो। केवल जागने की आवश्यकता है, संगठित रहने की आवश्यकता है, विभाजन विभाजित होने से बचने की आवश्यकता है।
नमस्कार, मैं हूं प्रमिला दीक्षित। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का ये भाषण जून में जयपुर की एक सभा के दौरान का है। जो सोवत है सो खोवत है, जो जागत है सो पावत है। इसीलिए बीजेपी ने राजस्थान में अपने आंख कान खुले कर लिए हैं और चौकन्ने कर लिए हैं ताकि सत्ता पाने का कोई भी मौका उनके हाथ से निकल ना जाए। एक बार फिर से केशव प्रसाद मौर्य राजस्थान के दौरे पर हैं और ट्वीट करते हुए उन्होंने इसकी जानकारी दी है। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने एक तस्वीर के साथ ट्वीट करते हुए लिखा है कि राजस्थान प्रदेश के भ्रमण पर हूं और सार्वजनिक कार्यक्रम है पूर्व प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व सांसद स्वर्गीय मदन लाल सैनी की मूर्ति का अनावरण। स्थान है राधाकिशनपुरा, सीकर। इससे पहले भी केशव प्रसाद मौर्य माली समाज के एक कार्यक्रम का हिस्सा बनने आए थे। अब केशव प्रसाद मौर्य के राजस्थान दौरे को लेकर प्रदेश की सियासत में चर्चाओं का बाजार गर्म है। प्रदेश में इसी साल के अंत में विधानसभा चुनाव है और सत्ता पर काबिज है गहलोत सरकार, कांग्रेस की सरकार। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत माली समाज से आते हैं और वो कई बार ये बात कह भी चुके हैं कि वो अपने समाज के कांग्रेस में इकलौते विधायक हैं, फिर भी वो ही मुख्यमंत्री बनते हैं।
और मुझे लगता है कि ऐसे सपने को पूरा करने के लिए ही प्रदेश की जनता ने मुझे तीसरी बार मुख्यमंत्री बनाया। कोई कारण नहीं है कि मैं तीसरी बार मुख्यमंत्री बना, जाति पाति के हिसाब से बन नहीं पाता हूँ। मेरी जाति का एक आदमी है एमएलए, एक एमएलए, वो मैं खुद ही हूँ। अब बताइए आप, अगर क्षत्रिय कौम मुझे प्यार नहीं करती, विश्वास नहीं करती प्रदेशवासी, तो मैं आज आपके सामने खड़े होकर दो बातें कहने की स्थिति में नहीं होता।
प्रदेश में माली समाज की आबादी करीब 10% है और ऐसे में माना जा रहा है कि इस बार बीजेपी माली समाज को साधने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य भी माली समाज से आते हैं और साल 2017 में जब बीजेपी उत्तर प्रदेश की सत्ता में आई तो इसके पीछे एक बड़ा योगदान केशव प्रसाद मौर्य का भी माना जा रहा था। राजस्थान में बीजेपी साल 2018 से ही सत्ता से बाहर है।
माना जाता है कि प्रदेश में जातिगत समीकरणों को साधने में बीजेपी के स्थानीय नेताओं की कमी रही है और इस बार बीजेपी राजस्थान में ये कमी पूरी कर लेना चाहती है। लिहाजा चर्चा तो यहां तक है कि केशव प्रसाद मौर्य को राजस्थान बीजेपी का प्रभारी भी बनाया जा सकता है। फिलहाल ये पद है बीजेपी के महासचिव अरुण सिंह के पास। उत्तर प्रदेश में साल 2017 के बाद 2022 में भी बीजेपी ने सत्ता रिपीट की और ये उत्तर प्रदेश की राजनीति के सैंतीस सालों में पहला मौका था जब कोई पार्टी सत्ता में वापस आई हो और इसका क्रेडिट, इसका एक श्रेय डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को भी दिया जाता है। दरअसल साल 2017 से पहले केशव प्रसाद मौर्य उत्तर प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष थे और उन्हीं की अगुवाई में बीजेपी ने सत्ता पर काबिज अखिलेश की सपा सरकार को सत्ता से न केवल बाहर का रास्ता दिखाया, बल्कि 403 सीटों वाली विधानसभा में अकेले अपने दम पर 312 और गठबंधन के साथ 325 सीटों पर जीत हासिल की। यूपी में अपना जलवा दिखा चुके केशव प्रसाद मौर्य क्या राजस्थान में भी बीजेपी की सत्ता में वापसी करा पाएंगे? वैसे जब माली समाज के सम्मेलन में केशव प्रसाद मौर्य ने भाषण दिया था तो वहां जो लोग मौजूद थे उस सभा ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नाम के नारे लगाने शुरू कर दिए थे, जिसके बाद संचालकों को ये तक कहना पड़ा था कि आप भाषण पूरा होने दीजिए, हम सब एक ही हैं। धन्यवाद।